परफेक्ट।
अगर वो ज़्यादा लोग नहीं थे तो वो उसे थोड़ा थोड़ा करके ले गए होंगे। पहले एक पार्ट ले गए होंगे, उसे छुपाया होगा, फिर बाकी के लिए वापस आए होंगे मतलब इंस्टॉलमेंट्स में, समझ रहे हो ना?
या।
जेरेमी को यकीन है कि वो ट्रेजर इतना ज़्यादा था कि उसे छोटे चंक्स में हर पोर्शन को कॉम्पैक्ट बैरल्स में डालकर ट्रांसफ़र किया गया होगा। कीमती मेटल बार्स या आर्टिफैक्ट से भरे वन गैलन बैरल का वज़न 45 किलोग्राम से ज़्यादा होता होगा और उसकी कीमत two and half million dollar से ज़्यादा रही होगी।
मुझे तो ये ट्रेजर ऑफ़ द ट्रिनिटी से जुड़ी चीज़ लग रही है।
हम ट्रेजर तो ढूंढ रहे हैं पर एक्चुअली ढूंढ क्या रहे हैं?
ये कोई ऐसी चीज़ हो सकती है जो ट्रांसपोर्टेशन के दौरान गिर गई हो, कुछ कॉइन्स या आर्टिफैक्ट्स। ये अच्छी जगह है कुछ छुपाने के लिए।
कुछ सुनाई दे रहा है?
हाँ सुनाई तो दे रहा है पर ये साउंड थोड़ा अलग I mean it's a different noise.
हाँ।
यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा है।
उसे साइड में रखो, उस तरफ़ रख दो।
कुछ और भी है।
आह।
आह, ये जर्मी का है।
हाँ जेरेमी का है।
उसने जानबूझकर छुपाया होगा।
वो कुछ भी कर सकता है।
जर्मी!
हे जेरेमी!
ये कैसा मज़ाक है?
इट्स नॉट फनी डूड
क्या हुआ? बहुत प्यार से बुला रहे हैं तुम्हें?
आई प्लेड अ प्रैंक कुछ छुपाया था मैंने। वहाँ बेचारे थोड़ी देर के लिए खुश हो गए होंगे कि वाटरफॉल के नीचे ट्रेजर मिल गया है। मैंने अपना शॉवल छुपाया था मिट्टी में।
ये बहुत ही गलत बात है।
बहुत गुस्से में लग रहे हैं। उन्हें पता चल गया है कि वो मेरा शॉवल है।
चलो अब ये सब छोड़ो और अपने काम पर ध्यान दो। आ, हमें चलते हुए फाइव आवर्स हो चुके हैं और करीब फोर्टी किलोमीटर्स चल चुके हैं तो ज़्यादा फास्ट नहीं जा रहे। आ, जो भी हमें हिस्ट्री मिल रही है हम उसे इंटरप्रेट कर रहे हैं। वैसे ही जैसे जर्मी मैप्स के साथ करता है वो एक ओल्ड मैप को देखकर उसे एक मॉडर्न मैप में ट्रांसलेट करता है, वैसे ही मैं ओल्ड इंफॉर्मेशन को लेकर उसे मॉडर्न नेविगेशन, मॉडर्न आइडियाज़ में ट्रांसलेट करता हूँ कि इस एरिया में क्या हुआ होगा। सबसे मुश्किल पार्ट होता है उनमें डिफरेंशिएट करना, जिसे हम मॉडर्न लोग कहते हैं रिपोर्टिंग, और जो पुराने दिनों की स्टोरी से जुड़ी होती है, जो अक्सर रिपोर्टिंग और मैथोलॉजी का मिक्सचर हो सकती है। हमारे लिए उस इंफॉर्मेशन को लेना और उसे मॉडर्न टाइम्स में ट्रांसलेट करना और साथ ही उसे वेरीफाई करना कि जिस स्टोरी की हम बात कर रहे हैं ये उन्हीं लोगों से जुड़ी है जिनकी बात हो रही है, क्योंकि बहुत बार स्टोरीज यहाँ वहाँ घूमती रहती हैं। जैसे मैंने एक बार कैंप फायर में एक स्टोरी सुनी, वो एक आदमी को बताई और उसने दूसरे आदमी को बताई, तो इस तरह आपस में बात करते हुए इस तरह की बातें आगे बढ़ती हैं। तो हमें इस बात का भी ध्यान रखना होता है कि इसके अलावा हम डॉक्यूमेंटेशंस देख रहे हैं जो डिफरेंट टाइप्स के जनरेशन से आई हैं। हमने नोटिस किया है कि हम जैसे जैसे आगे जा रहे हैं करंट्स तेज हो रहे हैं, तो उससे फाइट करने के चक्कर में हम और स्लो हो जाएँगे। साथ ही मुझे ऑब्स्ट्रक्शंस की भी स्ट्रेस हो रही है, उनसे बोट में होल हो सकता है। ये इस नदी में बहुत बड़ा डेंजर है क्योंकि ये बहुत तेज बहने वाली है और इसमें बड़े लॉग्स भी हो सकते हैं। तो अगर हम उन ऑब्स्टेकल्स के बीच से सेफली निकल सके तो हम सबके लिए अच्छा रहेगा। और साथ ही हम उस एरिया में भी पहुँच रहे हैं जहाँ गहराई कम और और भी कम होती जा रही है। तो।